अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ Sadia Uzair. Welcome back to Sadia Uzair's kitchen. आज मैं आपके साथ बहुत ही मज़ेदार से Carrot cake की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, कैरमल के बहुत ही ज़बरदस्त से फ्लेवर के साथ। और इस cake को आप caramel carrot tea cake भी कह सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो यहाँ पर सबसे पहले हम Carrot cake के लिए एक caramel sauce तैयार करेंगे और इसके लिए एक सॉस पैन लेंगे। इसमें शामिल करेंगे 1 कप चीनी। अब कंटिन्यूस चम्मच चलाते हुए हल्की आंच पर चीनी को इतनी देर तक पकाएंगे जब तक कि चीनी मेल्ट होकर कैरमलाइज हो जाए। तो यहाँ पर देखें चीनी कैरमलाइज हो गई है। फ्लेम को इसके नीचे बिल्कुल हल्का रखेंगे और इसमें शामिल करेंगे आधा कप पानी और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इस पॉइंट पर आपको बहुत ही एहतियात से काम लेना है क्योंकि चीनी बहुत ही तेज़ गर्म है। और जैसे ही इस तरह से चीनी कम्प्लीटली पानी के साथ मिक्स हो जाएगी तो बस इसके नीचे फ्लेम को ऑफ कर देंगे। इसको बिल्कुल भी ड्राई नहीं करना, बस इसको अच्छे से मिक्स ही करना है। अब चलेंगे हम इसके अगले स्टेप की तरफ और यहाँ पर एक बॉल में डालेंगे आधा कप बारीक कटी हुई खजूरें और आधा कप बारीक कटे हुए काजू। आप अपनी मर्ज़ी के dry fruits भी ले सकते हैं। इसमें शामिल करेंगे 1.5 खाने का चम्मच मैदा। अब इस तरह से मिक्स करते हुए dry fruits पर मैदे की बहुत अच्छे से कोटिंग कर लेंगे। इस तरह से dry fruits पर मैदे की कोटिंग करने से ये dry fruits cake की बेस पे नहीं बैठेंगे, बल्कि सारे cake में इवनली स्प्रेड हो जाएंगे। मिक्स करते हुए इस बात का ख्याल रखें कि खजूर के तमाम पीसेस अलग-अलग हों ताकि इन पर अच्छे से कोटिंग हो सके। अब तैयार करेंगे cake बैटर और एक मिक्सिंग बाउल में डालेंगे 1/4 कप बारीक चीनी। चीनी अगर मोटी हो तो आप पीस कर शामिल करें। 3/4 cup oil, 1/4 teaspoon cinnamon powder, दालचीनी का पाउडर, 2 चुटकी जायफल पाउडर, 2 चुटकी ginger powder जिसे सोंठ कहते हैं, 2 चुटकी लौंग का पाउडर, 1/4 teaspoon salt और 2 अंडे शामिल करेंगे। अब तमाम चीज़ों को हैंड विस्क की मदद से इतनी देर तक बीट करेंगे जब तक कि तमाम चीज़ें बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं, कंबाइन हो जाएं। अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें मैदा शामिल करेंगे जिसे छान कर ऐड करेंगे। तो स्टेनर में शामिल करेंगे 1 कप और 1/4 कप मैदा और इसी के साथ 2 चाय के चम्मच baking powder और बॉल में इसे छान लेंगे। और उसके बाद विस्क की मदद से इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बस ध्यान रहे कि इसमें मैदे की कोई गुठली वगैरह ना बने, अच्छे से मिक्सिंग हो। मैदे को अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद अब इसमें शामिल करेंगे 1 चाय का चम्मच vanilla essence और caramel sauce जो हमने स्टार्ट में तैयार की थी, और इसको भी बैटर में मिक्स कर लेंगे।
तो सॉस बहुत अच्छे से मिक्स हो गई है। यहाँ पर आप बैटर की कंसिस्टेंसी भी चेक कर सकते हैं। अब इसमें शामिल करेंगे 1 कप ग्रेट की हुई गाजर। ग्रेट करने के बाद गाजर को हाथ से निचोड़ कर इसका थोड़ा सा एक्स्ट्रा पानी निकाल दें और इसी के साथ इसमें खजूर और काजू भी शामिल कर देंगे, जिस पर हमने dry fruits की कोटिंग की थी। और तमाम चीज़ों को बहुत अच्छे से बैटर में मिक्स कर लेंगे। तो caramel carrot cake का बैटर यहाँ पर अब तैयार हो गया है। इसे अब डाल देंगे लोफ पैन में, जिसे मैंने ग्रीस कर लिया था। घी या बटर से आप इसको ग्रीस कर लें। तो अब इसे बेक करेंगे प्री हीटेड अवन में 180 सेल्सियस पर 35 से 40 मिनट के लिए। cake को निकालने से पहले साफ नाइफ़ या वुडन स्टिक इंसर्ट करके ज़रूर चेक कर लें। आप चाहें तो इसको पतीले में भी बेक कर सकते हैं। तो cake हमारा यहाँ पर बहुत अच्छे से बेक हो गया है। पहले इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा करेंगे और उसके बाद इसको मोल्ड में से निकाल लेंगे और अब cake के इस तरह से स्लाइसेस काट लेंगे। तो caramel carrot tea cake यहाँ पर अब हमारा तैयार हो चुका है। ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आई होप आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी और फीडबैक भी ज़रूर दीजिएगा। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी के साथ साथ अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।